तमकुहीरोड़ सेवरही durga pandal आपने देखा नहीं देखा तो चिंता करने की बात नहीं है दोस्तों, मैं हूं ना पूरा आपको मार्केट का pandal दिखाता हूं। नमस्कार दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं देवी मैया का pandal. और इस pandal में कौन pandal बेहतर है कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, साथ ही साथ फॉलो कर लीजिए दोस्तों। तो पहला pandal का शुरुआत करते हैं दोस्तों आपके स्क्रीन पे यहाँ से। और ये pandal आकाश को छू रहा था और कलर एकदम दिल को मोह रहा था, इस तरह का कलर है। और यहाँ पे अभी काम चल रहा है दोस्तों, दुर्गा जी का स्थापना होने के बाद लगातार लोग जो है कि इसमें लगे। और यही एक पूजा है दोस्तों कि जिसमें काम ख़त्म ही नहीं होता है। लास्ट दिन ख़त्म हो जाने के बाद भी, मैया जी का विसर्जन हो जाने के बाद भी काम ख़त्म नहीं होता है। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा ब्लॉग बनाए, एक और यूट्यूबर भाई मिल गए थे। उसके बाद जो है कि वहाँ से निकले दूसरे pandal की तरफ। और आपको बता दें कि पूरा तमकुहीरोड़ साइड साइड से सज के तैयार है मेला के लिए, डोल मेला के लिए। उसके बाद हम एक और pandal की तरफ चलते हैं, एक गली में, जिसको इतना खूबसूरत रंगों से सजाया गया है, कपड़ा लगाया गया है और दुकान जगमग जगमग कर रही है। भाई दुर्गा जी का पूजा है और पूरी मंडली, पूरा कमेटी, पूरे बाजार को सजा रखा है दोस्तों। तो अगर आप नहीं गए हैं तो पूरा इस वीडियो के माध्यम से बैठे बैठे देख सकते हैं। साथ ही हमारे प्यारे हनुमान जी साइड में बैठे हुए हैं, उनको प्रणाम करते हुए फिर हम लोग चल दिए झब्बू के भाई की दुकान, गोपाल जी के समोसे की दुकान को। फिर थोड़ा समोसा खाने के बाद फिर से हम लोग अगले pandal की तरफ चल दिए। ये आप देख सकते हैं, ये सड़कों की सजावट है भाई साहब। देवी मैया हमारे घर आई हैं तो कैसे ना क्यों ना सजाया जाए। उसके बाद हम एक और pandal की तरफ गए जिसका काम अभी चल रहा था और ये सड़क की सजावट कदम मन मोह रहा था। इसके बाद हम जैसे वहाँ से निकले, एक और pandal सामने दिखा। तो pandal में आप कमेंट करके बताएंगे कि कौन pandal अच्छा है। और फिर एक गली में जाने का नंबर आ गया है, तो चलिए एक और गली में चलते हैं और गली को कैसे सजाया गया है और pandal को कैसे सजाया जा रहा है इसमें आप देखिएगा। तो दोस्तों ये है गली और गली में आप देख सकते हैं ये पूरा सजाया गया है कपड़ों से। और रात के टाइम में इतना जगमग जगमग करता रहा है ना कि मज़ा आ जा रहा है। जितने लोग जा रहे हैं कि हाँ वास्तव में दुर्गा जी के मंदिर में लग रहा है कि स्वर्ग में आ गए। हम लोग जा रहे थे तभी एक भाई साहब ने अपना तीन चक्का वाला ट्रेन घुमा दिया। उसके बाद पार करने के बाद हम ये पहुँचे गगनचुंबी pandal के पास, जिस pandal में अभी काम चल रहा है। लगभग सब पंडालों में काम चल रहा है भाई, कपड़ा है और टेम्प्रोरली बनाया गया तो लाजिम है काम इसमें चलेगा, तो काम चल रहा है। फिर हम लोग दूसरे pandal पे चला और ये भी pandal एक दूसरे गली में था। इसकी गली की सजावट देख के तो मन कर रहा था वहीं रुक जाए भाई। ये स्वर्ग जैसे माता रानी का pandal बना है और pandal के आगे जो गेट बना है, लाइट लगा है, उसको सजाया गया है। ये पूरा कपड़ों से सजाया गया और बाजार एकदम हरा भरा है, पूरे बाजार में चहलकदमी है और माता रानी की पूजा के लिए लगातार खरीदारी हो रही है, चुनरी से लेके और मिठाई तक। इसके बाद दोस्तों जैसे हम इस pandal के पास पहुंचे तो थोड़ा प्रसाद ग्रहण किया। उसके बाद हम फिर वापस आने लगे। तो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। जय माता।
जिंदगी के साथ बा।